प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी, विचारक एवं सेवा दल के संस्थापक डॉक्टर नारायण सुब्बाराव हार्डिकर के पुण्यतिथि ब्लॉक कांग्रेस सेवा दल चौरई के नेतृत्व में विधायक कार्यालय चौरई में पुष्पमाला अर्पित कर विनम्र श्रद्धांजलि दी गई। विधायक सुजीत सिंह चौधरी द्वारा अपने संबोधन में दिवंगत नारायण सुब्बाराव हार्डिकर जी की जीवनी से उपस्थित जनों को अवगत कराया गया कि उन्हें समाज सेवा के क्षेत्र में सन उन्नीस सौ अट्ठावन में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। ये कर्नाटक राज्य से थे। नारायण सुब्बाराव हार्डिकर का जन्म 7 मई अठारह सौ नवासी धारवाड़ जिला कर्नाटक में हुआ था एवं मृत्यु 26 अगस्त 1975 को हुई। वे भारत के स्वतंत्रता सेनानी और कांग्रेस के प्रसिद्ध राजनेता थे, जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में प्रसिद्ध हिंदुस्तान सेवा दल की स्थापना की थी। बंगाल विभाजन के विरोध में नारायण सुब्बाराव ने आर्य बाल सभा का गठन किया था। आजादी के बाद वर्ष उन्नीस सौ बावन में उन्हें राज्यसभा का सदस्य चुना गया था। देश के प्रति निष्ठा और सेवा भावना को देखते हुए भारत सरकार ने नारायण सुब्बा राव को पद्म भूषण से सम्मानित भी किया गया था। ऐसे महान व्यक्तित्व समाज सेवी विरले ही जन्म लेते हैं। कांग्रेस पार्टी डॉक्टर नारायण सुब्बाराव हार्डिकर से सदैव प्रेरणा लेती रहेंगी। मैं कांग्रेस पार्टी की ओर से उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। इस दौरान विधायक सुजीत चौधरी, नवीन पटेल, विधानसभा सेवा दल अध्यक्ष कन्हैया वर्मा, ब्लॉक सेवा दल अध्यक्ष रामू वर्मा, नगर सेवा दल अध्यक्ष श्यामलाल नामदेव, नरेंद्र ठाकुर, संजय जैन, ललित डहरिया, अमित चौरसिया, अनुराग महेश्वरी, शहीद मंसूरी, शिशुपाल सिंह चौधरी, राम भरोस सिंह रघुवंशी, रमेश डहेरिया, दीनदयाल उइके, महेश चौधरी, बलराम चौधरी, महासिंह, महेश वर्मा, देवेंद्र तिवारी, राजीव वर्मा, अमिताभ राउत, प्रदीप सनोडिया, सनत बेलवंशी एवं कांग्रेस पार्टी के अन्य वरिष्ठ युवा पदाधिकारीगण उपस्थित रहे। BCN news के लिए चौरई से संवाददाता राजेश उइके की रिपोर्ट।